अगर आप हमारे चाहिए पर ने हैं तर चल को सब्सक्राइब कर डीजे और नीचे बैल एकन को भी दबा लिए ताकि आपको हमारे आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन्स मिलते रहें तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को जो दोस्तो पूलिस परिंसिपल बिसी करी एक ओर मोड़न और मोड़िफाइड वर्जन है मीस्क्ली इसको टृट करने का अभी तक हम मस्क्ली इसका 10 को टृट करने के लिए जो मेजरी करते आहें वह राइस में क्या होता है rest, ice, compression and elevation उसके बाद इसका modern method आया price जिसमें हम protection, rest, ice, compression and elevation का इस्तेमाल करते हैं पर अब नया method आ गया है modernized और modified version आ गया है इस rest और price का rise और price का तो यह है police principle, basically police principle में P stands for protection, OL stands for optimal loading, I stand for ice, C stand for compression, E stand for elevation तो basically police principle का इस्तेमाल हम करते हैं musculo-eskelatal injuries को treat करने के लिए, basically protection में हम क्या करते हैं जो हमारी soft tissue injuries है उन injuries को हम further damage होने से रोकते हैं, basically protection stands for appropriate rest आपको उस part को देना है जो part injured हुआ है ताकि वो heal हो सके उसके बाद OL आता है optimal loading, देखिए optimal loading हमारी muscles, bones, tendons और ligaments के लिए जरूरी होती है ताकि उसके अंदर हम healing को stimulate कर सके healing को stimulate करने के लिए optimal loading बहुत ज़्यादा जरूरी होती है injuries के अंदर, जैसे कि आप optimal loading देते हैं brace की मदद से, crutches की जरिये से तो आप उस part के अंदर optimal loading करते हैं, for example अगर ankle injury आपको है तो उसमें calf के movement से आप edema को body के उपर ankle से उपर की तरफ edema को move कर सकते हैं तो दोस्तो optimal loading जरूरी होती है healing को stimulate करने के लिए, सिर्फ कुछ cases जैसे होते हैं जिसमें optimal loading necessary नहीं होती, जैसे कि severe fracture है उस case में optimal loading necessary नहीं होती, पर अगर severe fracture नहीं है, कोई injury है तो वहाँ पर optimal loading उस part को heal होने के लिए stimulate करती है, उसके बाद rest, ice जो होता है ice आपको लगाना होता है, compression आपको देना होता है और उस part को elevation देना आता है, वो same procedure आपको follow करना है तो basically जो rise और price आप अभी तक use करते हैं तो अब आप उसके अंदर use करेंगे police principle को protection, optimal loading, ice, compression and elevation तो दोस्तो आज की वीडियो में आपको समझाया police principle के बारे में, उम्मिद करता हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी, अगर आज की वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो नीचे like करिए और नीचे आपकी comment section में valuable feedback देना बिलकुल ना भूले, वीडियो अच्छ